नमस्कार दोस्तों, एक और डेली एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत है। एंड आज की वीडियो के अंदर मैं Banknifty, Nifty एंड चार स्टॉक्स कवर करने वाला हूं। सो मेक श्योर आप वीडियो के साथ थोड़ा हुक्ड रहें एंड जो भी आपको मैं लेवल्स बताऊंगा वो आपको ध्यान से नोट डाउन करने हैं, जिससे कल मार्केट के अंदर आप विजुलाइज करके इन लेवल्स का फायदा उठा सकें। ओके, एंड मेक श्योर आप हमारा TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें, जहां पर मैं इन मार्केट अपडेट्स देता रहता हूं। एंड अभी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को हमारी ऐप के बारे में भी बताऊंगा, but before that let's start the video. So now अब आप देखिए यहाँ पर पहले हम डेली चार्ट पे आते हैं। ये Nifty 50 का चार्ट है। ओके, अब Nifty 50 के चार्ट में बेसिकली अगर आप एक चीज़ नोट करेंगे, प्राइस क्या कर रही है, प्राइस ग्रेजुअली ऊपर जा रही है, इतना आप लोगों को समझ में आ गई है बात। एंड यहाँ पर बहुत लोग जब जैसे कोई रेड बार आता है, कुछ आता है, तो दिमाग में आने लग जाता है कि अब यहाँ से मार्केट में करेक्शन आएगा। ओके, तो फालतू प्रिडिक्शन करने का कोई फायदा नहीं है, मार्केट को पहले करने दो उस चीज़ को। अभी मार्केट ने यहाँ पर एक बार भी, अगर हम बेसिक डाउ थ्योरी लगाएं, आप गूगल जाके ये सर्च करिएगा basic Dow theory. Dow theory क्या होता है, उसके रूल्स होते हैं कुछ, जिसमें बोला जाता है कि low, higher low, higher low and ये हाई, हायर हाई, इस टाइप की जब फॉर्मेशन होती है तो उसका मतलब ये है कि प्राइस अभी अप ट्रेंड में है। पहले यहां पर प्राइस को एक डाउन ट्रेंड बनाने दो, लोअर हाई बनाने दो, उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि भैया सेलिंग होगी नहीं होगी, क्या होगा। जब तक हम लोगों का मेन कंसर्न ये रहना चाहिए कि हमें कहां पर बाय करना है, एंड सेल का भी प्लान बनाएंगे, बट मेजरली हमारा सब कुछ बाय रहेगा। ओके, तो कॉन्टेक्स्ट आई गेस आपके सामने क्लियर हो गया है कि जो मेजर टाइम फ्रेम है वहां पर हम लोग बाय ही प्लान करेंगे। इलेक्शंस आ रहे हैं, यूफोरिया अभी एकदम से बढ़ेगा, okay, and markets will go along with it. Okay, ध्यान रखिएगा इस बात को आप। तो नाउ अब एक काम करते हैं, हम लोग आते हैं 15 मिनट के चार्ट पे। 15 मिनट के चार्ट पे let's do one thing, let's, uh, let me draw a trend line. तो ट्रेंड लाइन आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है। तो अब आपने इतनी पढ़ाई तो की हुई है कि आपको पता है कि यहाँ से सेलिंग कब बैठेगी। सेलिंग बड़ी सिंपल है यार, अगर सेलिंग आनी है मार्केट में, कोई भी सेलिंग टाइप आनी है, तो ये जो एरिया है 600 ले लो आप, इस एरिया के नीचे प्राइस को जाना है, टिकना है और निकलना है, तभी हम सेलिंग प्लान करेंगे, और किसी केस में हम सेलिंग नहीं कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा, ट्रेंड के अगेंस्ट सेलिंग मत करिए, बेवकूफ़ी होती है वो, उसका कोई आ, तुक नहीं बनता। ओके, नेक्स्ट बाइंग कब करेंगे हम, अब समझाता हूं। देखिए, अब येस्टरडे यूएस मार्केट्स थोड़ा रेड में बंद हुई थी, अगर आज भी ऐसा ही कुछ रहता है तो चांसेस हैं कि हमारी मार्केट गैप डाउन या स्लाइटली डाउन मूव कर सकती हैं, या फिर ओपन के साथ एक रिजेक्शन नीचे दे सकती हैं। ओके, तो वो होगी एक बहुत सॉलिड अपॉर्चुनिटी बाय प्लान करने की। क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा, दो टाइप के बाइज होते हैं। एक होते हैं डिप एक होते हैं ब्रेकआउट। डिप के अंदर स्मार्ट प्लेयर्स आते हैं, ब्रेकआउट के अंदर इंपेशेंट प्लेयर्स आते हैं, और अगर उसके अंदर स्मार्ट प्लेयर्स एंटर कर जाएं तो बड़ा मूव आ जाता है। ओके, और ये जनरली तब होता है जब मार्केट बहुत दिन से एक ब्रैकेट के अंदर है और ब्रेकआउट दे दिया है, गैप अप कर दिया, तब वहां पर स्मार्ट मनी भी आ जाता है just to give it a follow through. अब यहां पर प्राइस बहुत टाइम से अप है, तो सबसे अच्छा फेवरेबल क्या रहेगा हमारे लिए, अगर प्राइस एक डिप देती है टिल लेट्स से इस जोन तक 650, आ, 670 इस जोन के पास तक अगर प्राइस अगर एक हमें डिप देती है, सपोर्ट फॉर्म करती है, यहां पर हम लोग क्या करेंगे, बाय प्लान करेंगे। एंड जो मेरी प्लानिंग रहेगी यहां पर ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड की कॉल ऑप्शन के अंदर मैं अपना बाय प्लान करूंगा। ध्यान रखिएगा इस बात को, क्लियर है। तो ये बहुत तगड़ा भागेगा यहाँ पर। अगर यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलता है, एक डिप आती है, ध्यान रखिएगा डिप, ये जो मार्केट है ये गैप्स में ट्रैवल कर रही है, और अगर एक प्रॉपर डिप आती है यहाँ पर एंड प्राइस इधर सपोर्ट बनाती है एंड मोटा मोटी अगर इस टाइप का पैटर्न बनता है तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा एक बाय, और वो देगा एक बहुत अच्छा मूव। क्लियर है। आज मैंने एक वीडियो रिलीज की थी आप लोगों के लिए कि बड़े बार्स पे ट्रैप्स कैसे बनते हैं। तो जो इस जोन के पास बड़े बार्स बनेंगे वहां पर जनरली थोड़ा ट्रैप या इस टाइप के सिनारियोज बनते हैं, बिकॉज रिटेल इस टाइप, इस टाइप के बार्स पे आएगा। ओके, हम लोगों को क्या करना है, हमें डिप पे प्ले करना है। क्लियर है। तो एक प्लान तो ये हो गया। सेकंड प्लान क्या होगा, अब यहां पर आप देख सकते हैं ट्रायंगल फॉर्मेशन हो रही है। प्राइस क्या कर रही है, धीरे धीरे अपसाइड पे मूव कर रही है। जो भी फॉल्स आ रहे हैं वापस से प्राइस क्या कर रही है, इसी जोन को चेक कर रही है एंड ग्रेजुअली धीरे धीरे प्राइस ऊपर ही जा रही है। क्लियर है इतना। तो अब हम कैसे प्लान करेंगे, देखिए यहां पर क्या हुआ है, इस जोन के पास हुआ है रिजेक्शन, इस जोन के पास प्राइस गई बट फटाफट रिजेक्शन हुआ है। अगर मैं पांच मिनट का चार्ट दिखाऊंगा आप लोगों का तब आप देखिएगा। तो यहां पर कैसे प्लान रहेगा, प्राइस को ऊपर जाने दो, थोड़ा साइडवेज होने दो एंड ब्रेकआउट देने दो। तब हम क्या करेंगे, तब हम करेंगे buy plan. Pretty simple, clear है। अब मैं एक बार छोटे टाइम फ्रेम पे आ जाता हूं और आपको इस प्लान को और ढंग से समझा देता हूं। क्लियर है। अब आ जाते हैं हम लोग पांच मिनट के चार्ट पे। पांच मिनट के चार्ट पे समझो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहले हम ब्रेकआउट प्लान की बात करते हैं। अब आप यहां पर देखिए यहां क्या हुआ है, प्राइस ने यहां पर एक गैप अप ओपन किया, open is equal to high मारा, प्राइस नीचे आई, वापस से जोन को टेस्ट किया और यहां पर लोअर हाई पैटर्न बना के एक अच्छा खासा सेल जोन दे दिया। ओके, फिर प्राइस ने क्या किया, गैप अप ओपन किया, फिर ऐसी गेम प्लान करते रहे। यहाँ पर मैंने सेल बनाया था बट प्राइस ने कुछ खास नीचे की तरफ कंटिन्यूएशन नहीं दी एंड देन ऊपर मेरी कॉस्ट पे मैंने एग्जिट कर लिया। ओके, क्लियर। उसके बाद प्राइस ने क्या किया, प्राइस ने फिर दोबारा से अगर आप यहाँ पर देखेंगे एक ब्रेकआउट दिया। अब इस ब्रेकआउट पे बहुत लोग गुस्से होंगे, ये बिग बार्स और ये सब बहुत कॉमन है लोगों के लिए, आजकल यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो लोगों को इस इन चीज़ों पे लोग क्या करते हैं, बाय प्लान कर लेते हैं। ओके, और अगर आप देखेंगे ये बार बना है समवेयर अराउंड एक बीस के करीब, तो कोई वन ट्वेंटी स्ट्रैटेजी भी होती होगी, तो यहाँ पर लोगों ने बाय प्लान किया। क्या हुआ है, फटाफट इन लोगों को यहाँ पर इरेज कर दिया गया, राइट। एंड यहाँ पर आप लोगों को प्लान बताया गया था किस चीज़ का, कि अगर प्राइस या तो टिके ऊपर और फिर ब्रेकआउट दे तो बाय प्लान करेंगे, या फिर प्राइस को डिप देने दो, एक सेकेंड, या डिप देने दो। तो यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस ऊपर गई, नीचे आ गई। क्यों नीचे आ गई? इस जोन के अंदर है रेजिस्टेंस, क्लियर है, इस जोन में है रेजिस्टेंस, तो ये ऐसे नहीं निकलते बार्स, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। ब्रेकआउट्स में आप ट्रेड अगर कर रहे हैं, अगर लेफ्ट पे रेजिस्टेंस है तो वहां पर कोशिश करिए कि avoid the trade, clear. Dip आएगी तो ज्यादा बेटर ट्रेड मिलेगा, बिकॉज हमेशा प्राइस नीचे जाके ऊपर अच्छा भागती है रादर देन ऊपर जाए। ओके, तो अब आपके प्लान्स क्या हो गए, आपके प्लान्स रहेंगे अगर प्राइस ऊपर जाती है, गैप अप खुलती है या यहीं से ऊपर जाती है, इसको यहाँ टिकने दो। क्या इसके ऊपर कितने बार टिके हैं? हार्डली एक बार जिसने ब्रेकआउट दिया था वही टिका, उसके बाद तो वापस नीचे आ गया। तो हमें क्या चाहिए, दो तीन बार यहाँ पर टिके, प्राइस बेसिकली एक टाइट रेंज बनाए और ब्रेकआउट दे दे, बस इतना अपने को चाहिए। अगर ये हो गया, जय भवानी, बाय कर लो, क्लियर। अब सेल क्या रहेगा, ये जो जोन आप देख रहे हैं, ये जोन, ये तो हो गया जी आपका 670 वाला जोन। अगर प्राइस मान लो यहाँ पर, यहाँ पर कहीं तक गैप डाउन कर देती है और ऐसा कुछ कर देती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर प्राइस बड़ा गैप डाउन करती है फिर एकदम से फटाफट फॉल करती है और इस जोन तक आती है, ये 650 जोन तक आती है, तो this is also a buy. तो ये both these zones are buy, clear. इस जोन के ऊपर प्राइस को टिकना है तब हम बाय प्लान करेंगे, right. Chances of gap up tomorrow are pretty less, तो मैं उस चीज को अकाउंट नहीं कर रहा हूं अभी। अगर गैप अप होता है तब की तब हम देखेंगे। मोस्ट प्रोबेबली यहां से जो सिनारियो है ऊपर जाने का ज्यादा है। एक बहुत माइनर सा सिनारियो बनता है, वो किस चीज का बनता है कि अगर प्राइस यहाँ पर एम पैटर्न बना दे और नीचे की तरफ सेलिंग दे दे, that can be a thing. तो तब की तब हम देखेंगे इस चीज को। और मैंने आप लोगों को सेल का क्या बताया कि जो प्रॉपर सेल होगा वो तब होगा जब प्राइस मोस्ट प्रोबेबली ये जो ये, ये वाला जो जोन है, ये 600 ले लो, 600 620 जोन ले लो, अगर प्राइस गैप डाउन करती है, जोन के नीचे टिकती है, लोअर हाइस बनाती है और ब्रेकडाउन देती है, तब यहाँ पर एक सेल आएगा। और मोस्ट प्रोबेबली प्राइस क्या करेगी, twenty two five hundred, twenty two five thirty इस जोन्स के टारगेट्स को अचीव करेगी। और यहाँ पर देखो मार्केट कहाँ पर है, आप लोगों को पता है ऊपर कोई अभी रेजिस्टेंस नहीं है, तो 100, 200, 300 कोई भी टारगेट्स आ सकते हैं, क्लियर है।
तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। प्लान आपके सामने बिल्कुल प्रिसाइज परफेक्टली क्लियर कर दिया है, तो मेक श्योर आप इस चीज़ के नोट्स ज़रूर बनाएं, राइट। सो नाउ अब मैं आप लोगों को एक बार अपने कोर्स के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। सो गाइस बेसिकली अभी मैंने कोर्स लॉन्च किया है यहाँ पर, ये लॉन्च ऑफर, अ, मैंने यहाँ पर डाला हुआ है आप लोगों के लिए। तो 4464 के करीब का एक कोर्स पड़ेगा आप लोगों को। तो ये एक लाइव WEBINAR है जहाँ पर आप लोगों को मैं, अ, लाइव क्लास में सिखाऊंगा, ओके। एंड इसके अंदर हम लोग सीखेंगे चीज़ें। टाइमिंग मैंने यहाँ पर डाल दी है, किस टाइम पे किस टाइम पे होगा ये सारी चीज़ें। एंड इसके रिकॉर्डिंग्स भी होंगी, जैसे ही जैसे WEBINAR फॉर एग्जांपल 10 बजे खत्म हो जाता है तो रात को दो ढाई बजे तक रिकॉर्डिंग्स जो होंगे अपने आप, आ, कोर्स के अंदर आ जाएंगे, तो आप जाके उसको देख सकते हैं। इसमें नोट्स भी होंगे, तो वो सारी चीज़ें मैं प्रोवाइड करूंगा। और एक हफ्ते के बाद I am going to take one doubt session as well. और आप लोगों को मैं Discord Server में भी डालूंगा, जहां पर अगर आपके जो भी डाउट्स होंगे या कुछ भी होंगे आप अपना आराम से पूछ सकते हैं। आप लोगों के सामने कम्युनिटी होगी जहां पर आप डिस्कशंस कर सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं और एक बेटर ट्रेडर बन सकते हैं ओवरऑल। सो उसमें आपको बहुत मज़ा आएगा, आपको बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा। 4 दिन का WEBINAR है, तो मेक श्योर अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसको ज्वाइन करिए। इसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारी ऐप्स के, अ, लिंक्स भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो मेक श्योर आप जाके वो देखें। So now coming back to Bank Nifty, Bank Nifty में क्या प्लान रहेगा? Banknifty के अंदर सो हम लोग क्या करेंगे, देखिए समझते हैं इस चीज़ को। अब Banknifty में ना दो तीन चीज़ें हैं। देखो Banknifty क्या है, थोड़ा ओवर एक्सटेंड हो गया है। तो मैं अगर आप लोगों के सामने डेली चार्ट ओपन करूं तो आप यहाँ देख सकते हैं सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। आप देखिए Banknifty में, बैंक Nif-, Banknifty का ये जो हाफ ऑल टाइम हाई देखेंगे इधर, इसने इसको क्रॉस किया है, इसके ऊपर क्लोज भी दे दिया 2 दिन, बहुत बहुत ऑसम चीज़ है। अब प्लान क्या रहेगा, अगर आप देखेंगे ये बहुत ज़्यादा एक स्टीप क्लाइंब है, तो चांसेस हैं कि जब एक कहते हैं ना कि जब मार्केट तब गिरती है जब last buyer is in the market, ये मार्केट की कहावत है, तब मार्केट में एक अच्छा फॉल आता है। मे बी, अ, जो बड़े प्लेयर्स हैं वो एक, अ, बेटर प्राइस चाह रहे हैं इन, इन, इन कमिंग फ्यूचर में भी 10 दिन 15 दिन के अंदर कि मार्केट को एकदम से गिराएं, एक शॉक मूव दें और एकदम से वहां पर बाइंग चालू हो जाए। होता है ये मार्केट में बहुत कॉमन चीज़ है, बहुत कॉमन टैक्टिक है। इसमें मैं आपको ये कहीं से नहीं बोल रहा हूँ कि भाई मार्केट बेरिश ग्रिप में है, ये है वो, ऐसा कुछ नहीं है। बट जब मार्केट इतनी ज़्यादा इंक्लाइन हो जाती है ना ऊपर की तरफ, तब चांसेस होते हैं कि एक सरप्राइज मूव नीचे की तरफ आता है। जैसे यूएस मार्केट्स, आज हमारी मार्केट बंद है, कल यूएस मार्केट ने एक फॉल दिया था, अगर आज भी फॉल देती है तो चांसेस है कि हमारी मार्केट में वो सरप्राइज गैप डाउन आ जाए, राइट। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो वो करेक्शन मिल जाएगा और वहां पर क्या होगा, एक बाइंग आएगी। तो अब हमें किस जोन का ध्यान रखना है, मैं एक बार यहां पर क्या करता हूं, let me just mark this. तो ये मैंने एक जोन मार्क कर दिया, ये ऑल टाइम हाई वाला जोन है। तो ये 48, 600, 650 बड़ा इंपॉर्टेंट जोन रहने वाला है, बिकॉज अब ये जो है ना, ये एक बेस बनेगा, इधर राइटिंग होगी अब अच्छी वाली। ओके, 49,000 एक राउंड नंबर है, वहां पर भी राइटिंग हो रही है ऑब्वियसली, बट अगर एक अच्छा मूव आता है तो that can be breached easily, उसके ऊपर राइटिंग होती जाएगी। अब 49,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है जो कि क्रॉस आज नहीं तो कल होना ही होना है। ओके, तो अब एक काम करते हैं, हम लोग आते हैं 15 मिनट के चार्ट पे। अब समझते हैं कि हमारे सामने एग्जैक्टली क्या चीज़ें हैं, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, किस तरीके से हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। सो लेट्स अंडरस्टैंड दैट। देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने, अगर कुछ भी ऐसा नहीं होता, कोई गैप डाउन अप डाउन, कोई नाटकबाजी कुछ नहीं होती है, तो देखो बहुत सिंपल प्लान है। प्राइस को ये 48,900 के ऊपर यहां पर एक बार बनाना है, टिके ऊपर निकले, यहां पर हम लोग क्या करेंगे, बाय करेंगे। तो 48,800 की जो कॉल होगी ना भैया, वो होगी बड़ी जबरदस्त। हमेशा इन द मनी प्ले करिए, आउट ऑफ द मनी मत करिए। अगर आप ऑप्शंस में कर रहे हैं, पैसे कम है तो मत ही करो यार, ज़्यादा बेटर है, पैसा जलाने वाली बात है। सच सुनना चाहते हो तो यही सच है आपका। इन द मनी या मैक्स एट द मनी में काम कर लो, आउट ऑफ द मनी में बिल्कुल काम मत करो। जैसे ही यार इरोजन्स होते हैं, कुछ होते हैं ना, वाट लग जाएगी, कोई फायदा नहीं है। और अगर आप अभी नोट करेंगे प्राइस के अंदर ना, अभी भी अगर आप जस्ट यू इफ यू नोट 11 का विक्स है और इलेक्शंस आने वाले हैं, ये विक्स को अभी तक ना 18-19 हो जाना चाहिए था, अभी नहीं हुआ है। आप समझ रहे हैं इस बात को? तो आई फील कि थोड़े दिन में ना कुछ खलबली यहाँ पर होगी एंड विक्स में एकदम से उथल पुथल होगी, बहुत तगड़ी वाली। तो इसलिए थोड़ा प्लान ढंग से करिए, तो ये मेरा बोलना है आपके लिए। नाउ अब आते हैं हम प्लान नंबर 1। तो सबसे पहले, पहले मैं एक बार आपको एक आउटलुक दे देता हूँ उसका कि आउटलुक क्या हो रहा है यहाँ पर। तो 15 मिनट के चार्ट पे अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक स्टीप राइज है प्राइस के अंदर। दो ट्रेंड लाइंस मैंने ड्रॉ की हैं, एक मैंने यहाँ से की है, इस जोन को मैंने पकड़ा है। क्यों पकड़ा है इस जोन को? क्योंकि ये जो टिप आई है ना, ये आई है ऑल टाइम हाई के पास से, जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई था उसके पास से आई है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट जोन रहने वाला है, इसलिए इस डिप का मुझे ध्यान रखना है। क्लियर है? और ये जो है ये मैंने बहुत पीछे से ड्रॉ कर रखी है, तो ये एक genuine kind of a trend line है। अगर आप देखेंगे यहाँ से आ रही है, ऑलमोस्ट 20 मार्च से जो डाउन मूव आया था वहां से प्राइस मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है। तो अब क्या प्लान रहेगा, लेट्स अंडरस्टैंड दैट। सी देखिए, प्राइस अगर ऊपर निकलती है जो मैंने अभी आपको बताया, तो हम लोग बाय प्लान करेंगे। ऑलराइट, अगर कल को डिप आता है जैसा हमने सोचा है, प्राइस यहाँ पर खुले या कहीं खुले और यहाँ तक आती है, इधर एक सपोर्ट बार बनाती है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बाय प्लान करेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ा एग्रेसिव रहूँगा, मे बी मैं डब्ल्यू के लिए या फिर एक लोअर हाई के लिए, सॉरी हायर लो के लिए मैं वेट ना करूँ, उससे पहले ही मैं बाय प्लान करूँ अगर ऐसा कुछ होता है यहाँ पर तो, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट जोन है। एक बार डिफेंड हो गया है, यहाँ पर रेजिस्टेंस था, यहाँ सपोर्ट हो रहा है, तो चांसेस है कि ये भी अभी सपोर्ट का काम करेगा। अगर गैप डाउन होता है तो, तो यहाँ पर एक बाय अपॉर्चुनिटी पक्का क्रिएट की जाएगी। तो इसलिए ये जोन आपके लिए सबसे बेस्ट बाय होना चाहिए। तो यहाँ पर आप रेडी रहिएगा, अपनी 48,600 या 500 की कॉल के साथ, वो भी नेक्स्ट एक्सपायरी वाली, मतलब वही एटीन्थ है या जो भी है आपका नेक्स्ट, तो उसके लिए रेडी रहिएगा। ओके, तो ये जोन बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आप अलर्ट रहिएगा। सेलिंग कब करने वाले हैं हम? सेलिंग अगर आप देखोगे ये जो जोन है ना जी, ये वाला, ये जो जोन है, जब प्राइस अगर गैप डाउन कर दे या यहीं से टूटे एकदम से और इस जोन के नीचे रुकेगी, तब आएगी सेलिंग और तब आएगा वो प्रॉपर करेक्शन जो मैं जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। उससे पहले कुछ करने की जरूरत नहीं है, शांत होकर बैठो। मे बी यहाँ पर एक एम पैटर्न या किसी का मौका मिल जाए, बट वो आपकी मर्जी है, आपको कॉन्ट्रा ट्रेड करना है तो आप प्ले कर सकते हो, नहीं कर रहे हो तो मत करो। जैसे मैं अभी वन ऑप्शंस के अंदर कंसिस्टेंट कंसिस्टेंसी रहती है अगर आपकी, तो आप एक या दो ट्रेड ले रहे हो ना और डायरेक्शन में लेते हो तो आप ज़्यादा कंसिस्टेंट रह पाते हो, राइट। आपको अपने हैक्स ढूंढने पड़ेंगे यार, हर जगह हर टाइम पे ट्रेड करोगे ना तो इरोड हो जाएगी कैपिटल, उसका कोई फायदा नहीं है। ओके, तो ये हो गया अपना प्लान। एक बार रिपीट कर देता हूँ, दोबारा से सुन लो। इसके ऊपर हम लोग बाय प्लान करेंगे, बहुत सिंपल है, एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, ये ट्रेंड लाइन है, इसके ऊपर हम लोग प्लान करेंगे। ओके, सेकंड क्या होगा, अगर डिप आई, गैप डाउन आया, यहीं से फॉल आया, तो इस जोन के पास मैं बाय प्लान करूंगा। ये जोन आपका क्या है, 48,650 से लेके 600 के बीच का जोन है ये, तो ये जोन बड़ा सुपर इंपॉर्टेंट रहने वाला है मेरे लिए, तो यहाँ पर मैं बाय करूंगा। मेरा सबसे फेवरेट जोन यही होगा, तो सबसे मैक्सिमम क्वांटिटी मैं यहीं ट्रेड करने वाला हूँ। सेलिंग कब करूंगा, अगर यहाँ से प्राइस गिरे या गैप डाउन करे और इस जोन को भी ब्रीच कर देता है और यहाँ पर घूम के नीचे जाने लग जाता है, तो भैया यहाँ मैं करूंगा सेल। क्लियर है इतना? एंड, uh, uh, एक एक्सेप्शन जो मैंने आपको बताया, यहाँ पर कहीं एम पैटर्न या कुछ बन गया तो यहाँ पर एक सेल प्लान कर सकते हो। अगर आपको कॉन्ट्रा प्ले करना है, नहीं करना तो मत करो, बेटर है कि डायरेक्शन में ट्रेड कर लो, ज़्यादा सही रहेगा। ओके, तो ये हो गया हमारा Nifty Banknifty का गेम प्लान। नोट डाउन कर लो, इनको देख लो ढंग से, यहीं पर सारा गेम प्लान आपका बनने वाला है। क्लियर है? ओके, तो कल मैं टेलीग्राम पे भी अपडेट करूंगा एंड अपनी ऐप पे भी अपडेट करूंगा, तो मेक श्योर आप ऐप भी डाउनलोड कर लें, तो दोनों जगह आपको बढ़िया अपडेट्स मिलेंगे, मिस आउट नहीं करोगे कोई चीज़। सो नाउ अब आ जाते हैं हम, मैंने कुछ होमवर्क किया हुआ है, किस टाइप के स्टॉक्स मैंने देखे हैं। Let's come to first stock is ICICI Prudential. Prudential, ओहो स्टॉक्स कर लेते हैं या ओके। अब यहां पर देखते हैं यहां क्या हो रहा है। Let's understand this. यहां पर देखिए आप, तो यहां अगर आप एक चीज़ नोट करेंगे, देखिए जो स्टॉक है ऑल टाइम हाई के ऊपर है। यहाँ पर अगर मैं एक जोन मार्क करूँ आप लोगों के लिए तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए क्लियरली ऑल टाइम हाई के ऊपर है। यहाँ पर एक जो ऑल टाइम हाई आया था उसके ऊपर आराम से ट्रेड कर रहा है ये ईजिली। एंड यहाँ पर अब इसने क्या किया है, आफ्टर डिप कंटिन्यूएशन यहाँ बेस फॉर्म कर रहा है और कॉन्ट्रैक्शन हो रही है, तो उसका मतलब एक बड़ा एक्सपेंशन यहाँ पर रेडी है मार्केट में ट्रेड करने के लिए। तो मैं बाय का ही प्लान करूंगा, सेल का कोई प्लान नहीं है। अगर प्राइस यहाँ से कल गैप डाउन की वजह से नीचे आ जाती है तो ऑब्वियसली ऑफ है ट्रेड अपना। अपना गेम प्लान बड़ा सिंपल है, 630 के ऊपर अपने को बाय प्लान करना है। अपना एस एल में बहुत बड़ा नहीं रखने वाला हूँ, 625 के करीब का एस एल रहेगा हमारा। और उसमें जो टारगेट्स रहने वाले हैं वो मेरे 635, 640 एंड 650, ये मेरे टारगेट्स रहने वाले हैं। बहुत प्रिसाइज टारगेट्स रहेंगे। इनसाइड बार बन रहा है, इनसाइड बार के बाद अच्छे टारगेट्स आते हैं, तो मेक श्योर आप इसको नोट डाउन जरूर करें। ओके, सो नाउ एंड जो लोग, अ, मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर स्टॉक्स डालो, अगर आपको अच्छे लग रहे हैं स्टॉक्स तो लाइक करना ना भूलिएगा वीडियो को। अब नेक्स्ट जो है हमारा वो है हिंद कॉपर। ये मैंने, आ, उस वीडियो में भी कवर किया है जो मैं स्टॉक्स देख रहा हूँ, तो ये इन इटसेल्फ बहुत बढ़िया स्टॉक है, बहुत मज़ेदार वाला स्टॉक है। अभी यहाँ पर एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है। देखिए अगर आप यहाँ पर एक चीज़ नोट करेंगे, प्राइस ने, मैंने आपको बताया था कि प्राइस क्या कर रही थी, आ, जब ये वीडियो कवर की थी आप लोगों के साथ, एक राउंडिंग बॉटम टाइप पैटर्न बन रहा था, प्राइस ब्रेकआउट दे रही है, ऊपर जा रही है। अब यहाँ पर एक अच्छा खासा मूव भी दे दिया है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर प्राइस ने एक इनसाइड बार प्लान किया है। तो यहाँ पर मैं बाय सारा प्लान करूंगा यहाँ पर, क्योंकि मार्केट में अभी जो गेम है वो सारी बाय की, तो मेरा सारा भी बायस बाय की तरफ है। ओके, तो मैं 360 के ऊपर I am buying, और ये सारा इंट्राडे बोल रहा हूँ मैं, कहीं से स्विंग नहीं बोल रहा हूँ। तो 360 के ऊपर मैं बाय करने वाला हूँ और मेरा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो कहाँ पर रहेगा, मेरा 356 पे एसएल रहने वाला है। ओके, एंड टारगेट्स मेरे क्या रहेंगे, 363, 369 एंड 372, ये मेरे टारगेट्स रहने वाले हैं। इनको मैं देखने वाला हूँ यहाँ पर। तो ये precise simple to the point रहने वाला है। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा वो है एयू बैंक। बड़ा सिंपल प्लान है यहाँ पर भी। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है, प्राइस ने ये गैप डाउन दिया था इधर, उसके बाद से प्राइस क्या कर रही है, घूम रही है। अगर मैं यहाँ पर एक सीधी सी चीज़ ऐड करूँ, अगर मैं यहाँ पर वॉल्यूम ऐड करूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं प्राइस क्या कर रही है। अंडरस्टैंड, बहुत सीधी सी चीज़ है, समझो उस चीज़ को। जब प्राइस नीचे गिर रही है तो वॉल्यूम में कोई राइज नहीं है, और जब प्राइस ऊपर जा रही है तो वॉल्यूम में राइज आ रहा है। इसका मतलब कि यहाँ पर some important player has entered, और अब चांसेस हैं कि अगर इसके ऊपर कोई मूव आता है तो सबसे पहले शॉर्ट कवरिंग तक का 700 का मूव आएगा। इस स्विंग के लिए भी बता रहा हूँ और इंट्राडे के लिए अब बात करते हैं। तो नाउ प्लान कैसे रहेगा, आ, यहाँ पर आ जाते हैं, ये रहा, ये रहा, ये रहा। ओके, नाउ अब आप देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, pretty simple straight forward plan. ये जो लाइन है ये है 640 की, तो मोटा मोटे आप 640 ले लो। 640 के ऊपर क्लोज होगा भैया, हम करेंगे बाय, बात खत्म। स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा हमारा, हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 632 के पास। थोड़ा सा बड़ा रख रहे हैं हम इसके अंदर बिकॉज यहाँ पर घूमा फिराव ज़्यादा है तो उस वजह से रख रहे हैं, क्वांटिटी कम कर लेना, कोई टेंशन नहीं है। टारगेट्स इसमें अच्छे रहने वाले हैं। टारगेट्स आपके कैसे रहेंगे, आपके इसमें टारगेट्स रहेंगे 650, 655 और सिक्स सिक्सटी फाइव, ये हमारे टारगेट्स रहेंगे। इसमें बड़े टारगेट्स आएंगे बिकॉज ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। अगर आप ध्यान दोगे एक दो तीन चार पाँच आफ्टर गैप अप दिस, ये पाँच दिन से स्टॉक कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, तो चांसेस हैं कि एक बड़ा मूव यहाँ पर ईदर साइड आएगा। अप साइड पे ज़्यादा है, रीज़न कि यहाँ पर वॉल्यूम राइज कर रही है और इसमें वॉल्यूम डिक्रीज कर रही थी, तो एक काइंड ऑफ राउंडिंग बॉटम का एक लुक सा दे रहा है। तो जैसे ही यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो लेफ्ट पे जो मैंने आपको गैप दिखाया था उसको प्राइस कवर करेगी। क्लियर? सो नाउ अब आ जाते हैं हम लोग लास्ट स्टॉक पे। तो जो लास्ट स्टॉक है हमारा वो है L N T finance holding, ये रहा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या गेम प्लान है देखो, समझो इस बात को। अगर मैं यहाँ पर एक ऐसे बनाता हूँ इस टाइप से, एक सेकेंड यार, हाँ जी ओके, ये बना दिया मैंने, ऐसे बना दिया, राइट। अब प्राइस क्या कर रही है समझो इस बात को। प्राइस ने यहाँ पर दिया डिप, डिप, बिग बार बनाया, ट्रैप किया, कंटिन्यूएशन अगर आप देखोगे डब्ल्यू पैटर्न बनाया यहाँ पर, और प्राइस क्या गई है, ऊपर गई है। अब जब प्राइस ऊपर जाती है तो ये स्टॉक्स न्यूज में आने लग जाते हैं। यहाँ पर लोगों ने बाय प्लान किया होगा, ट्रैप हो गए, प्राइस नीचे आ गई, एक डिसेंट करेक्शन हो गया। कहाँ से? एक सौ बहत्तर से ऑलमोस्ट प्राइस आ गई आपकी कुछ सात आठ पॉइंट नीचे आ गई, तो डिसेंट इनफ। अब यहाँ पर प्राइस ने क्या किया, एक इनसाइड बार बना दिया। अब इसके ऊपर चांसेस हैं कि प्राइस क्या करेगी, वापस से इस जोन को चेक करेगी एक सौ बहत्तर को। तो क्या प्लान रहेगा, एक बार जूम इन करके समझा देता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए यहाँ पर प्लान रहेगा अपना समथिंग लाइक दिस। एक सेकेंड यार जी, अब देखिए यहाँ पर क्या प्लान रहेगा। ये है हमारा टॉप जो कि है एक सौ सत्तर का। एक सौ सत्तर के ऊपर मैं क्या करूँगा, मैं बाय प्लान करूँगा, क्लियर। और जो मेरा एसएल रहेगा यहाँ पर, मेरा एसएल रहेगा 167.5 के बीच तक का, 168 ही रख लो, 168 रख लो, 168 का हमारा एसएल रहेगा। पर रिपीट कर देता हूँ, 168 का मेरा एसएल रहेगा और मेरे टारगेट्स क्या रहेंगे, एक सौ इकहत्तर, एक सौ बहत्तर और एक सौ चौहत्तर, ये रहेंगे मेरे टारगेट्स। एंड इंट्राडे के लिए स्पेसिफिकली मैं बता रहा हूँ। और जैसे ही ब्रेकआउट देता है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर, यहाँ पर आप इसको स्विंग के लिए भी प्लान कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को। Okay, so I hope video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो यार लाइक शेयर ज़रूर करना। मैं वीडियोस के अंदर छोटे-छोटे लाइक्स के टारगेट रखता हूँ जिससे आप लोग एंगेज रहें एंड मेरे को भी पता रहे कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं। तो आप लोग भी इस चीज़ पे अगर करेंगे थोड़ा तो अच्छा लगेगा मुझे। And I will see the next one. Thank you for watching.